कितना फर्क आया है मनरेगा के काम के को लेकर देखें, आंकड़े कितने बदले हैं, पहले कितने लोग और अब कितने लोग कर रहे
मुझे लगता है कि ग्रामीण क्षेत्रों में तो एक तरह की संजीवनी बूटी है ये नरेगा जो कार्यक्रम हम लोग चला रहे हैं। आज से नौ दिन पहले पूरे Rajasthan भर में सिर्फ बासठ हज़ार लोग नरेगा के माध्यम से रोजगार पा रहे थे और जब से lockdown का सेकंड फेज चालू हुआ और गांव में नरेगा के कामों को हमने अलाउ किया और हमने रोज़ाना मॉनिटर कर कर इसकी डिमांड को बढ़ाया है। मुझे बताते हुए खुशी है कि आज ग्यारह लाख लोग ऐसे हैं जो नरेगा में काम ले रहे हैं। नरेगा का जो भुगतान है वो भी दो सौ बीस रुपये प्रतिदिन हो गया है और हमने ये कहा कि जो लगभग अस्सी परसेंट जो काम हो रहा है वो लोग अपने निजी खेतों में, निजी मकानों में काम कर रहे हैं ताकि सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन हो, उनका खुद का घर का निर्माण वो करें और उनका पेमेंट उनको मिले। किसी भी फैक्ट्री में या कहीं पर भी आज काम चल नहीं रहा है जो लोगों को रोज़गार दे सकते हैं, तो इसके माध्यम से रोज़गार मिल रहा है, लोग स्वस्थ भी रह पा रहे हैं और जो ग्रामीण क्षेत्र में जो हमारी अर्थव्यवस्था है उसको पुनर्जीवित करने का मौका मिल रहा है।
हैं? अगर हम इस संख्या में इजाफे को देखें तो ये किस बात के संकेत Rajasthan के संदर्भ में दे रहे हैं?
मुझे लगता है कि इस पर हमने फोकस शुरू से कर दिया था, तो पूरे हिंदुस्तान में आज Rajasthan दो नंबर पर है। ग्यारह लाख हमारे यहाँ पे रजिस्टर्ड हैं जो लोग नरेगा से रोज़गार पा रहे हैं। और ये क्योंकि अब फसल लगभग कट चुकी है तो लोग खाली भी हैं गाँवों के अंदर, और जब अर्थव्यवस्था बिल्कुल ठप हुई हुई है, सब कुछ बंद है lockdown के तहत, इसलिए इसके माध्यम से लोगों को रोज़गार मिल रहा है। Rajasthan में हमने फोकस कर कर कहा था कि जो गरीब तबका है उसके हाथ में अगर पैसा आएगा तो जो डिमांड है, जो ग्रामीण क्षेत्र में रोज़मर्रा की चीज़ें हैं उसको खरीदने की क्षमता उसके अंदर आएगी। जो आर्थिक रूप से सबसे कमज़ोर तबका है वो ही नरेगा में काम करता है, उन्हीं लोगों को आज ताकत देने की ज़रूरत है।
अगर हम गाँव को उस नज़रिए से देखें कि बहुत शहरी इलाके अधिकतर वो रहे जहां पर कोरोना का संक्रमण रहा, गांव में तैयारियों की जरूरत रही हमेशा और उन्हें आत्मनिर्भर होने की, आज आप उस हिसाब से क्या कह सकते हैं Rajasthan के गांव के हिसाब से कि क्या वहां पर आत्मनिर्भरता है? दूसरा, गर्मी का मौसम आने की सूरत में क्या पानी की वही चिरपरिचित समस्या तो नहीं होगी?
देखिए, अभी गर्मी आ रही है और हम लोगों ने आ, किया है कि एक कंटिजेंट प्लान बनाया है और हर ज़िले में पचास लाख रुपए दिए हैं, लगभग साठ सत्तर करोड़ रुपए हमने सिर्फ पानी के लिए रिजर्व रखा है, क्योंकि एक तरफ हम कह रहे हैं आप हाथ धोइए और स्वच्छता रखिए और पानी की किल्लत होगी तो वो संभव नहीं हो पाएगा, तो उसका हमने प्रोविज़न कर रखा है। लेकिन गाँवों के अंदर अभी संक्रमण फैला नहीं है, ज़्यादातर जो इन्फेक्शंस हैं वो सिटी में ज़्यादा हैं, लेकिन गाँव में क्योंकि संसाधन कम है, मेडिकल फैसिलिटीज़ कम है, इसलिए हम कोई चांस नहीं ले सकते हैं, क्योंकि गाँव की आबादी अधिकतर Rajasthan और देश में लोग गाँव में रहते हैं, इसलिए गाँव के लोगों के अंदर जो एक बिहेवियर को चेंज करने की बात है, सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करने की बात है, वो शुरू से हम लोगों ने उनको सेंसिटाइज किया है। तो आज ये सुखद बात है कि गाँव के अंदर अभी संक्रमण फैला नहीं है, लेकिन हम सचेत रहें, क्योंकि सावधानी अगर हमने हटा ली और लोगों ने फिर उस इन्फेक्शन को फैलने दिया तो गाँव के अंदर जो हमारा हेल्थ केयर का इंफ्रास्ट्रक्चर है वो इस लायक नहीं है कि हम उसको मेंटेन कर पाएँ। जो हमें सबक लेना पड़ेगा जो अमेरिका में हुआ, इंग्लैंड में हुआ, इतने अमीर देश जहाँ सब कुछ है फिर भी वो अपने हेल्थ केयर की जो दायित्व है उसको निभा नहीं सके। इसलिए हम लोग बहुत सावधानी से काम कर रहे हैं और मुझे पूरी उम्मीद है कि जनता के सहयोग के साथ हम लोग बहुत जल्द इस महामारी पर काबू पा पाएंगे।
और क्या केंद्र का एग्जिट प्लान अलग, लेकिन क्या Rajasthan ने अपना एग्जिट प्लान तैयार कर रखा है जब भी lockdown खत्म हो?
हमारे यहाँ भी फिलहाल एक मॉडिफाइड lockdown है और जो नगर निगम के बाहर की सीमाएं हैं वहाँ पर अगर कोई उद्योग है जहाँ का लेबर वहीं रुक के काम कर रहा है तो उसको हमने खुलने की छूट दे रखी है। कृषि संबंधित सभी कामों की छूट है, मंडी पर फसल बेचने के लिए किसान जा रहा है, खेतों में लोग काम कर रहे हैं। लेकिन जैसा मैंने कहा लगातार आंकड़े बढ़ भी रहे हैं, अभी हम लोग पीक पर नहीं पहुंचे हैं, इसलिए किसी भी हालत में जो रेड जोन्स हैं वहाँ पर ढिलाई हम लोग दें ऐसा हम समझते हैं हम नहीं कर पाएंगे। लेकिन जो ग्रीन जोन्स हैं जहाँ पर इन्फेक्शन नहीं आया है वहाँ पर मूवमेंट हो, इकोनॉमिक गतिविधि चालू हो और जो व्यक्ति कमा के खाता है, रोज़ दिहाड़ी करता है, रिक्शा खींचता है, ठेला लगाता है, फल सब्जी बेचता है, उन लोगों की ज़रूरत पूरा करने के लिए हम लोगों को ये ढील देनी बहुत ज़रूरी है। केंद्र सरकार ने जो घोषणाएं करी हैं, जो गृह मंत्रालय या स्वास्थ्य मंत्रालय का जो गाइडलाइंस आते हैं उसका हम पालना भी करते हैं, लेकिन मुझे लगता है कि अलग-अलग स्टेट्स को ये छूट मिलनी चाहिए कि वो किस हद तक कहाँ पर छूट दे सकते हैं अपने राज्यों के अंदर, क्योंकि जो उत्तर पूर्व में है वो Rajasthan में लागू नहीं कर सकते हैं, जो केरला की डिमांड्स हैं वो जम्मू कश्मीर में लागू नहीं कर सकते हैं। स्टेट गवर्नमेंट्स को थोड़ा एल्बो रूम देना चाहिए।
और चूंकि अब मजदूरों को वापस लाने के लिए गाइडलाइंस के तहत तैयारी है, तो उसके लिए भी आपको लग रहा है, चूंकि ये वो लोग हैं जो अपने अपने काम की तलाश में गए थे, रोजगार की तलाश में गए थे, और ये जीवन की तलाश में लौट रहे हैं।
बिल्कुल, हर व्यक्ति एक समय के बाद अपने घर जाना चाहता है, स्वाभाविक है। और मैं समझता हूँ कि जैसे कोटा में जो बच्चे पढ़ते थे अलग-अलग राज्य के सरकारें उनको लेकर गई हैं, ये स्वागत योग्य बात है। लेकिन जो लोग अपने घरों के बाहर हैं डेढ़ महीने से, पैसा नहीं है, खाने को सामग्री नहीं है, सोने को जगह नहीं है, उनको अंततः घर आना ही पड़ेगा। लेकिन जब वो घर भी आएंगे तो जो गाइडलाइंस भारत सरकार ने दी हैं उसके अतिरिक्त हम लोगों को भी एक रोड मैप तैयार करना पड़ेगा। हम स्क्रीनिंग उनकी करेंगे, उनको क्वारंटाइन हमें रखना पड़ेगा, क्योंकि कोई नहीं चाहेगा कि संक्रमण लेकर कोई अगर आ रहा है तो वो इन्फेक्शन को बढ़ा दे। इसलिए लाखों की तादाद में Rajasthan के लोग हैं जो अलग-अलग राज्यों में हैं, लगभग छः लाख लोग ऐसे जो रजिस्टर कर चुके हैं जो आना चाहते हैं। तो हम मांग कर रहे हैं कि ट्रेन भी चालू करें, क्योंकि इतनी बड़ी संख्या में लोग आएँ बसों में वो संभव नहीं है, खासकर जब आपको सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करना है। इसलिए बड़ा चुनौतीपूर्ण काम है, धीरे-धीरे हम इसको पूरा करेंगे। और हमारी कोशिश है कि कोई भी व्यक्ति जो आना चाहता है वो आने से वंचित ना रहे, और जो जहाँ पर आज है वो उस राज्य की जिम्मेदारी है कि उसके खाने की, रहने की, सुरक्षा की वो व्यवस्था वहाँ पर करके रखें।